मैं समझता हूं कि लोकतंत्र का चौथा पिलर होने के नाते आप सबका भी ये दायित्व बनता है और हम सब जो दिल्ली में रहते हैं हमको ये सोचना चाहिए कि कौन सा ऐसा महीना है जिसमें दिल्ली के लोग चैन से रहते हैं। जब गर्मी आती है तो हम पानी के लिए तरसते हैं, बारिश आती है तो दिल्ली के अंदर जो है हम फ्लडिंग से जो है ग्रस्त रहते हैं, पानी भर जाता है गली मोहल्लों में, उससे त्रस्त रहते हैं। सर्दी आती है तो हम पोल्यूशन के मारे जो है हमारे बुजुर्ग, हमारे बच्चे बीमार हो जाते हैं। तो हमको ये सोचने की आवश्यकता है दिल्ली के लोगों को कि इस सरकार आने के बाद वो कौन सा ऐसा महीना है जब दिल्ली के लोगों को चैन मिलता हो। जिस सरकार ने अपने 10 साल के कार्यकाल में दिल्ली के लोगों का सुख चैन छीन लिया हो, ऐसी सरकार को एक दिन भी सत्ता में बने रहने का मैं समझता हूं कि हक नहीं है। निरंतर एक के बाद एक, जैसा अध्यक्ष जी ने कहा, झूठ बोल के या सत्य बोल के लोगों को गुमराह करने के अलावा जितना समय ये सरकार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में और झूठ बोलने में लगाती है, उससे आधा समय भी काम में लगा दें तो दिल्ली के लोगों को कुछ जो है राहत मिले। बार बार इस सरकार ने कहा हम जेल से सरकार चलाएंगे, हम जेल से जो है सरकार चला देंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमारे मुख्यमंत्री जी जेल से सरकार चला देंगे। आप सब लोगों को मालूम है कि आज अगर आज हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए की है, आज हालांकि बारिश ज़्यादा नहीं हुई, उसके बावजूद हमारे जो है आ, हमारे मीडिया प्रेजेंटेशन आपने देखी, प्रवीण शंकर जी ने अभी दिखाई कि इतनी सी बारिश में जो है ये स्थिति है, और पीछे बारिश हुई आपने स्थिति देखी थी, और आज के बाद बारिश और आगे बढ़ेगी जो प्रेडिक्शन है मानसून की, और हमने इस चेताने के लिए जो है हमने जो है वीरेंद्र जी के नेतृत्व में जो है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आज इसलिए की है। ये कहते हैं बार बार कि जेल से हम सरकार चला देंगे। दिल्ली में फ्लडिंग क्यों हो रही है? दिल्ली में फ्लडिंग इसलिए हो रही है, हालांकि सच बात तो ये है कि पिछले दस साल से ही ये कुछ नहीं कर रहे, लेकिन मेजर फ्लडिंग क्या है कि दिल्ली का मुख्यमंत्री अवेलेबल नहीं है। अब आप मेरे से प्रश्न पूछेंगे कि मुख्यमंत्री अवेलेबल नहीं है तो क्या हुआ? बार बार ये सरकार रोना रोती है कि केंद्र सरकार हमारे अधिकारों में कटौती कर रही है, केंद्र सरकार हमको ये काम नहीं करने दे रही, हमको वो काम नहीं करने दे रही। मैं खुद अर्बन डेवलपमेंट मंत्री रहा हूं और लंबे समय तक अर्बन डेवलपमेंट मंत्री रहा हूं। दिल्ली के अंदर इस फ्लडिंग की सिचुएशन के लिए 1977 के बाद, जब 1977 में फ्लड आई थी, उसके बाद जो टाइम टू टाइम जब 93 में मदन लाल खुराना जी दिल्ली के मुख्यमंत्री थे, उस समय की केंद्र सरकार ने एक एपेक्स कमेटी बनाई थी, जिसको बाद की सभी सरकारों ने, चाहे उसके बाद जनता दल की सरकार रही हो, congress की सरकार रही हो, भारतीय जनता पार्टी की अब narendraModi जी वाली सरकार रही हो, होम मिनिस्ट्री के की स्टैट्यूटरी बॉडी है स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब ये है कि केंद्र सरकार ने दिल्ली सरकार को वो अधिकार दिए हुए हैं, ये अधिकारों का रोना रोते हैं। एक एपेक्स कमेटी होम मिनिस्ट्री की डायरेक्शन के ऊपर दिल्ली सरकार की है। उस एपेक्स कमेटी, फ्लड की एपेक्स कमेटी का चेयरमैन दिल्ली का मुख्यमंत्री होता है। उस एपेक्स कमेटी में सारे मिनिस्टर उस एपेक्स कमेटी के मेंबर होते हैं और वो एमएलए जिनकी लो लाइंग एरियाज में कॉन्स्टिट्यूंसी है, उन छह सात एमएलए को भी उस एपेक्स कमेटी का मेंबर बनाया जाता है। इसके अलावा दिल्ली का मुख्य सचिव उसका सेक्रेटरी होता है, दिल्ली का प्रिंसिपल सेक्रेटरी यानी divisional commissioner revenue, divisional commissioner जो दिल्ली का है वो उसका सदस्य होता है, अर्बन डेवलपमेंट का सेक्रेटरी उसका सदस्य होता है। यहां तक कि दिल्ली के जो आर्मी के कमांडिंग ऑफिसर हैं तीनों दल के, चाहे वो एयरफोर्स है, चाहे वो मिलिट्री है, चाहे वो नेवी है, तीनों के कमांडिंग ऑफिसर। ऐसा मौका पहली मर्तबा होता है कि दिल्ली का मुख्यमंत्री आर्मी के ऑफिसर्स को भी डायरेक्शन दे सकता है काम करने के लिए। ये इस एपेक्स कमेटी के पास पावर है। इसके अलावा रिवर मैनेजमेंट का जो गवर्नमेंट ऑफ india का जो चीफ इंजीनियर है दिल्ली का, वो इस एपेक्स कमेटी का मेंबर होता है। यानी कि जो वाटर रिसोर्सेज मिनिस्टर के नीचे सबसे बड़ा इंजीनियरिंग ऑफिसर है, उसको डायरेक्शन देने की पावर चीफ मिनिस्टर के पास है, ऐसी पावर इस कमेटी के पास है। कमिश्नर ऑफ पुलिस दिल्ली का, special commissioner of traffic police, इन सब के लिए मैंडेटरी है इस मीटिंग में आना और इस मीटिंग की जो है उनसे डायरेक्शन लेना। डीडीए का vice chairman, irrigation and flood department, MCD commissioner, Delhi Jal board का सीईओ, हेल्थ का प्रिंसिपल सेक्रेटरी, एनडीएमसी का चेयरमैन और एनडीएमसी का chief chief normally NDMC Delhi government से ऑर्डर नहीं लेती है, लेकिन एनडीएमसी का कमिश्नर और एनडीएमसी का चीफ इंजीनियर, वो दोनों इसके मेंबर होते हैं। कमिश्नर ट्रांसपोर्ट इसका मेंबर होता है, कमिश्नर फूड एंड सप्लाई इसका मेंबर होता है। वो हॉस्पिटल जो नॉर्मली दिल्ली सरकार के अधीन नहीं है, उसके सब एमएस को जो है बुलाने का अधिकार जो है वो चीफ मिनिस्टर के पास रहता है। बीएससीएस, एनडीपीएल, इवन पहले एमटीएनएल होता था वो भी एमसीडी के केस में मेयर या चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी, मतलब कोई ऐसा जिसका दिल्ली के अंदर जरा सा भी जिक्र हो, जरा सा भी इन्वॉल्वमेंट हो, इस एपेक्स कमेटी के सब मेंबर। और इस एपेक्स कमेटी का काम क्या है? ये एपेक्स कमेटी नॉर्मली क्योंकि मुझे लंबे समय तक मिनिस्टर रहने का सौभाग्य मिला है दिल्ली के लोगों की सेवा करने का। नॉर्मली ये एपेक्स कमेटी जनवरी के महीने में मिलती थी, क्योंकि अगर आपको जून में के बाद जुलाई और अगस्त में आपको दिल्ली में फ्लडिंग का ध्यान रखना है, इस एपेक्स कमेटी का काम क्या होता था? इस एपेक्स कमेटी का काम था कि लो लाइंग एरिया है, जैसे मिंटो रोड पे हर बार ही आप फोटो छापते हो कि पानी भर जाता है, तो वहां पे जो है पंप्स कैसे लगाए जाएं, कैसे पानी को निकाला जाए, क्या डिपार्टमेंट जिम्मेवारी लेगा, कहीं फ्लडिंग हो जाती है बोट्स का इंतजाम करना पड़े, जैसे पिछली बार फ्लड आ गई थी, मैंने तब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, तब भी आप पार्टी ने हरियाणा के ऊपर डाल दिया था, जबकि सच बात यह थी कि सिल्ट भी नहीं हटी थी और कितने दिन लग गए थे सिल्ट हटाने के लिए ताकि गेट्स खुल सके। और इस बारी जब दिल्ली में पानी का अ, अ, कमी चल रही थी, पानी के लिए मारोमारी हो रही थी, इनके मंत्री जो है दिल्ली के अर्बन डेवलपमेंट के जो है इरिगेशन एंड फ्लड डिपार्टमेंट के, वो दावा कर रहे थे सौरभ भारद्वाज कि इस बारी हमने सब इंतजाम कर दिया है, दिल्ली में फ्लडिंग नहीं होगी, घूम घूम के। अब उनसे पूछना चाहिए क्या इंतजाम कर दिया। तो मैं आपसे जिक्र कर रहा था कि ये जो एपेक्स कमेटी है ये जनवरी के महीने में नॉर्मली मिलती थी और जनवरी के महीने में मिलके ये इंतजाम करती थी कि किस एरिया में कैसे होगा, ड्रेन्स डिसिल्ट हुई हैं कि नहीं हुई हैं, सीवेज, सीवेज जब पानी नॉर्मल रूटीन में सीवेज ओवरफ्लो कर रहे हैं तो बारिश का पानी आएगा तो वो उल्टा फेंकेगा कि वो जो है उसको कंज्यूम करेगा पानी को। इसी तरीके से अलग-अलग इंडस्ट्रियल वेस्ट के लिए पूरी दिल्ली के अंदर जो है वो ईटीपीज लगी हुई हैं, उनका, उनका, उनका देखभाल हुआ है कि नहीं हुआ है, कौन आज डिपार्टमेंट क्या देखेगा। और ये तो है नहीं कि खाली मुख्यमंत्री ऑर्डर कर देगा और वो डिपार्टमेंट देख लेंगे। डीडीए की कॉलोनीज के लिए अलग पॉलिसी है, एमसीडी की कॉलोनीज के लिए अलग पॉलिसी है। किसी डिपार्टमेंट को बजट की जरूरत है तो क्योंकि फाइनेंस सेक्रेटरी भी इसका मेंबर है, हाथ के हाथ उसको उस काम के लिए जो है ये कमेटी बजट सैंक्शन करती है। तो ये कमेटी मिलेगी तो बजट सैंक्शन करेगी ना, ये कमेटी मिलेगी तो तैयारी होगी ना। जब मुख्यमंत्री जेल में है तो कौन बुलाएगा इस एपेक्स कमेटी को? जब चेयरमैन जेल में है, ये कह रहे हैं कि हम जेल से सरकार चला रहे हैं, और हालांकि 10 साल में इन्होंने कभी नहीं करी है तैयारी, इसलिए दिल्ली इस स्थिति में पहुंची है। कोई एक साल में दिल्ली इस स्थिति में नहीं पहुंची है। और आप हालत यहां तक हो गई है, अगर आप दिल्ली गवर्नमेंट की वेबसाइट पे भी जाओगे और इस एपेक्स कमेटी को अगर आप डाउनलोड करोगे, और मैं तो आज शौक में चला गया हूं उसको पढ़ के, ये मेरे हाथ में कागज है, इन्होंने एपेक्स कमेटी की मीटिंग का समय भी चेंज कर दिया है। वो उस समय तो मीटिंग बुला ही नहीं रहे। इन्होंने लिखा है कि apex committee will normally meet by last week of June and subsequently at such times as may be necessitated by the exigency of flood situation as assessed by Central Flood Control Room.
अगर कमेटी मिलेगी जून में तो वो जुलाई के तैयारी कैसे कर सकती है? नॉर्मली कोई भी गवर्नमेंट का टेंडर करने का भी मिनिमम टाइम 45 डेज का होता है। उसके लिए बजट सैंक्शन होना है, फिर अखबार में एडवर्टाइजमेंट देनी है, 45 दिन का समय देना है। तो मतलब आप दिल्ली के प्रति इनकी सीरियसनेस कैसी है, आप इनकी वेबसाइट पे जाके डाउनलोड कर लीजिए कि हम हम नॉर्मली चाहे वो दिल्ली में तिरानवे से अठानवे में खुराना जी और साहब सिंह वर्मा जी, सुषमा स्वराज जी की नेतृत्व वाली सरकार रही हो, पंद्रह साल शीला दीक्षित जी की सरकार रही हो, आप सबके मिनट्स तय करिएगा कि मीटिंग का समय जनवरी या फरवरी होता था। इन्होंने खुद अपने ऑर्डर में लिख दिया कि जून में मिलेंगे, जून में मिलके जुलाई की तैयारी कैसे हो सकती है, ये प्रश्न आपसे पूछना चाहता हूँ। और जो कल तक कह रहे थे कि हम जेल में रह के सरकार चला लेंगे, आज दिल्ली में जो नुकसान हो रहा है, लोगों का आवाजाही में परेशानी हो रही है, पानी के कारण दिल्ली की बदनामी पूरे दुनिया भर में हो रही है कि अगर देश की राजधानी के अंदर स्थिति ये है तो इसके लिए कौन जिम्मेवार है? इसके लिए भी क्या कोई पड़ोसी राज्य जिम्मेवार है? तो इसलिए हम आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मुद्दा, मौका अध्यक्ष जी ने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है उनका मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने मुझे भी यहाँ पे आमंत्रित किया है। खुराना जी भी यहाँ पे हैं, नीरज बसोया जी भी हैं। हमें जो सबको आमंत्रित किया है वो इसलिए कि हम इस सरकार को चेताना चाहते हैं। हम केवल और कोरी राजनीति नहीं करना चाहते कि अब लगातार बारिश होएगी, अब तो उठ जाइए, राजनीति करनी बंद करिए, खाली प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इतिश्री मत करिए, काम करना शुरू करिए। तो बहुत गंभीर विषय है ये, क्योंकि इस बीमारी के बाद जो इस बारिश की फ्लडिंग के बाद जो बीमारियां फैलेंगी उसके लिए कौन जिम्मेवार होगा, ये प्रश्न है। हाँ, मैं ही करूँ। दूसरा, अध्यक्ष जी की अनुमति से मैं एक बात आप लोगों के संज्ञान में लेके आना चाहता हूं। हालांकि कल वीरेंद्र जी ने बड़ी डिटेल में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मैं आज कुछ अखबारों में देख रहा था कि दिल्ली की शिक्षा मंत्री ने ये बयान दिया है कि हमने बड़े संघर्ष के साथ जो है इन टीचर्स का ट्रांसफर जो है रुकवा दिया है। आप सबको पता है कि मैं दिल्ली का लॉन्गेस्ट सर्विंग एजुकेशन मिनिस्टर रहा हूं और शिक्षा एक ऐसी चीज थी जिस पे हमने कभी राजनीति नहीं करी। जो पुराने पत्रकार हैं वो सब जानते हैं, चाहे ईडब्ल्यूएस एडमिशन हो, चाहे नेबरहुड क्राइटेरिया हो, चाहे पब्लिक स्कूल्स के अकाउंट्स की ऑडिट हो, या जो भी रिफॉर्म्स, चाहे पेरेंट टीचर्स मीटिंग हो, पुराने पत्रकार सब जानते हैं कि किसने जो है ये निर्णय लिए थे, किसके समय में जो है ये शुरू हुए थे। उसके बावजूद हमने कभी क्लेम नहीं किया कि ये सब काम जो है इन्होंने नहीं किए, क्योंकि हम शिक्षा जैसी चीज में राजनीति नहीं करना चाहते।
बहुत सारे टीचर्स, और ये जो टीचर्स का ट्रांसफ़र है ये एक दिन में नहीं हो गया, कोई पॉलिसी एक दिन में नहीं मिलती, तीन चार महीने से इन टीचर्स का इशू चल रहा था। बहुत सारे टीचर्स हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को, मुझे भी लगातार मिल रहे थे। मंडे को इन टीचर्स का ट्रांसफर होना चाहिए, होना था। हम सब लोगों ने, हमारे एमपीज ने और मैंने भी, हमने अपने अध्यक्ष वीरेंद्र जी से ये रिक्वेस्ट की कि ये टीचर्स की बहुत जेन्युइन इशू है और ये चारों तरफ धक्के खा खा के थक गए हैं और इनके साथ अन्याय दिल्ली की सरकार कर रही है। आप माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से समय लें, क्योंकि हम चाहते हैं कि उनके संज्ञान में ये मामला आए, अगर उनको ठीक लगता है तो वो इसके अंदर, और ये इनकी बात जायज़ है। अध्यक्ष जी का मैं धन्यवाद भी करना चाहता हूँ कि उनके इनिशिएटिव पे टीचर्स का एक डेलीगेशन, जिसमें हम लोग भी मिलने गए, हमने लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के संज्ञान में सब चीज़ों को लेके आए। और तब तक ईमानदारी की बात है कि पूरी डिटेल्स भी उनके पास नहीं थी, क्योंकि ये सरकार तो काम करने में विश्वास ही नहीं है इनका। तो उनके संज्ञान में जब हम सब चीज़ों को लेके आए, और हम उनका धन्यवाद करना चाहते हैं कि उन्होंने, और अध्यक्ष जी का धन्यवाद करना चाहते हैं कि जिन्होंने इनिशिएटिव लिया, जबकि उस दिन संडे था और अगले दिन जो है एक ही कोई वर्किंग डे नहीं था, मंडे को ट्रांसफर हो जाने थे। तो उस दिन मीटिंग अरेंज करके उनके संज्ञान में लेके आए और हम धन्यवाद करना चाहते हैं माननीय उपराज्यपाल जी का, जिन्होंने टीचर्स के दर्द को समझते हुए टाइमली इंटरवीन करा और, और, और लीगली जो भी जायज़ कदम उन हो सकता था उनकी सुनवाई का किया। अब प्रश्न ये है कि पॉलिसी कौन बनाता है? एजुकेशन जो है वो प्योरली ट्रांसफर सब्जेक्ट है। पहले मिनिस्टर कह रही थी कि डायरेक्टर एजुकेशन ने अपने से ऑर्डर निकाल दिया। डायरेक्टर एजुकेशन एजुकेशन डिपार्टमेंट का एचओडी नहीं है। डायरेक्टर एजुकेशन के पास डायरेक्टरेट की पावर है सारी, ट्रांसफर करने की पावर है सारी, लेकिन पॉलिसी बनाने की पावर जो है वो डायरेक्टर एजुकेशन के पास नहीं है। सेक्रेटरी एजुकेशन जो है वो एचओडी होता है। तो जो भी, और पांच हजार लोगों का ट्रांसफर बिना पॉलिसी के तो नहीं हो सकता, और ये भी नहीं कि ये पॉलिसी कोई एक दिन में बन गई होगी, इसको लगातार कई महीनों के साथ अंदर जो है ये पॉलिसी तैयार हुई होगी। और पॉलिसी को अगर secretary education, director education involve है मिनिस्टर इस पॉलिसी में मौखिक रूप से या लिखित रूप से इन्वॉल्व ना हो, इसका प्रश्न ही नहीं पैदा होता। और अगर मौखिक और लिखित रूप से मिनिस्टर इसमें शामिल नहीं है तो मैं सकता हूं ऐसे मंत्री को एक दिन भी अपने पद पे नहीं रहना चाहिए, तुरंत प्रभाव से अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए कि अगर सेक्रेटरी एजुकेशन और डायरेक्टर एजुकेशन उनसे पॉलिसी डिसीजन के बारे में भी उनसे जानकारी लेता है। इसलिए मैं कह रहा हूं वो गलत बयानी कर रही है कि एक आदमी की इन्वॉल्वमेंट नहीं है, पहले डायरेक्टर एजुकेशन पे बोल रहे थे और टीचर्स मारे मारे फिरते फिर रहे थे और सोमवार को उनके ऑर्डर आने थे तो संडे को जो है उन्होंने संपर्क किया। अगर यही उनकी सुनवाई कर लेते, यही उनकी बात सुन लेते, तो वो इधर उधर क्यों धक्के खाते? जब उनके अपने, जब उनकी आप नहीं सुन रहे तभी तो वो बेचारे इधर उधर जाते हैं। कोई आदमी बीमार होता है तो किसी डॉक्टर की दवाई उसको रास नहीं आती, तभी दूसरे डॉक्टरों के पास जाता है वो। जब आप उनकी सुनवाई करने को तैयार नहीं है, और आज जब आज जब जो है हमारे अध्यक्ष जी की इंटरवेंशन के बाद हमने सही ढंग से हमने क्या बात रखी, हमने कोई ये नहीं है कि कोई आउट ऑफ द वे जाके उन टीचर्स की मदद की। हमने कहा जब तक एक कंप्रीहेंसिव ट्रांसफर पॉलिसी नहीं बन जाए, इतने बड़े पैमाने पे टीचर्स की ट्रांसफर करना बिना किसी पॉलिसी के टोटली तरीके से बेमानी है। और टीचिंग जॉब जो है वो बॉन्डिंग का जॉब है। टीचिंग जॉब नॉर्मल गवर्नमेंट का जॉब नहीं है कि 10 साल कोई किसी को एक स्कूल में हो गया है, अगर उसकी शिकायत है तो उसको जरूर हटाना चाहिए। जितना वो उस स्कूल में रहेगा उन बच्चों के साथ, उस टीचर्स की और उस स्कूल के साथ उसकी उतनी बॉन्डिंग बढ़ेगी। तो उसको दूसरे नजरिए से देखना चाहिए और एक पॉलिसी बनानी चाहिए। 2003 में एक ट्रांसफर पॉलिसी बनाई थी हमने, जिसमें हमने रखा था कि मेरिट बेसिस टीचर्स की ट्रांसफर होगी। उस पॉलिसी को इस सरकार ने क्यों बदल दिया, उसका जवाब दें। उसमें हमने ये रखा था कि जैसा परफॉर्म टीचर करेगा, जैसी उसकी परफॉर्मेंस है, उसकी शिकायत ना हो, वो अपनी 10 ऑप्शन दे सकता है ट्रांसफर के लिए ऑनलाइन। क्यों ट्रांसफर के लिए किसी पॉलिटिशियन के पास या मिनिस्टर के पास किसी टीचर को जाना चाहिए? क्यों उसका अपने आप अपने मेरिट के ऊपर ट्रांसफर नहीं हो सकता? क्या ऐसी पॉलिसी है? क्यों आप बैठे बैठे एक दिन आप फैसला करती हैं, उसके बाद जो अब आपको लगता है कि आपके डिपार्टमेंट में जो है बुरी तरीके से जो है वो अनरेस्ट है, तो आप जो है फिर bjp के ऊपर इल्जाम लगा देती हैं। अगर आप उनकी सुनवाई कर लेते तो वो आते ही क्यों टीचर्स? वो उनको जरूरत क्या थी कि ट्रांसफर सब्जेक्ट में लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के पास जाने की? और कोई ये एक मुद्दा थोड़ा है एजुकेशन के ऊपर तो मैं बोलने लगूं पूरी पूरी रात निकल जाएगी, आप सुनने लगेंगे कि क्या एजुकेशन का बेड़ा गर्क किया है। पांच वर्षों में 177 एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स इस दिल्ली में कम हुए हैं।
177 बढ़ने चाहिए कि बढ़ती हुई आबादी के साथ और समय के साथ बढ़ने चाहिए कि घटने चाहिए? 177 जो है वो हुए हैं। आज रिजल्ट्स की ये बात करते हैं, नाइन्थ क्लास का आप रिजल्ट उठा के देख लीजिए, दो लाख अस्सी हजार बच्चे अपीयर हुए थे नाइन्थ के, इस साल के मैं रिजल्ट की बात कर रहा हूँ, उसमें से एक लाख पांच हजार बच्चे फेल हो गए हैं, दो हजार दो लाख अस्सी, और वो केवल इसलिए जबरदस्ती फेल कर दिए जाते हैं कि दसवीं के रिजल्ट के अंदर जो है वो इनका इफेक्ट नजर ना आए। और दसवीं का रिजल्ट भी आज जो है कंपैरेटिव टू 2013-14, 2015-16 उससे कम आया हुआ है। और, और सबसे बड़ी बात क्या है कि किसी भी स्कूल का एजुकेशन का पैमाना क्या है, पहले एक रिकॉर्ड बना करता था कि कितने स्कूल ऐसे हैं जो दिल्ली में 100% रिजल्ट लेके आए हैं। 100% रिजल्ट का मतलब कि कितने ऐसे स्कूल हैं जिनका, जिसमें एक भी बच्चा फेल नहीं हुआ, उसमें पैंसठ पैंतीस प्रतिशत की गिरावट है पिछले 2013 के बाद। अगर 2013 में 100 स्कूलों में 100 बच्चे ऐसे थे कि जिनमें एक भी बच्चा फेल नहीं हुआ, आज पैंसठ रह गए हैं घट के। आप उनकी डिविजन्स की अगर डिटेल मांगेंगे तो कभी हम आपको पूरी डिटेल देंगे कि फर्स्ट डिविजनर्स कम हो गए हैं। ये नीट नीट करते रहते हैं। आज नीट में दिल्ली सरकार के बच्चों की भागीदारी मात्र 2% रह गई है, जो 8% हुआ करती थी 2012 में और 2013 के अंदर। तो, तो केवल और केवल घोषणाएं करने से जो है कुछ नहीं होता है, या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आप हर चीज के अंदर अपना इल्जाम, ना आप टीचर्स की प्रॉब्लम की बात करते हो, ना आप पानी की कमी हो उसकी तरफ ध्यान रखते हो। दिल्ली में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ 169 एमजीडी पानी आता था जब दिल्ली को विधानसभा मिली। उससे पहले दिल्ली की विधानसभा मिलने के बाद 2014 तक दिल्ली के अंदर जो है 900 एमजीडी पानी हो गया, पांच एमजी, पचास एमजीडी पानी मुनुक नहर का भी मिला के, क्योंकि मुनुक नहर का नाम भी उस समय हो गया था। अब प्रश्न ये है कि आज दिल्ली में कितना एमजीडी पानी है? 900। दो, जो 2015 में था वही आज है 900। क्यों, क्यों पिछले 10 साल में आप एक भी एमजीडी पानी नहीं बढ़ा पाए? और जो आपके पास पानी अवेलेबल भी है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम भी आपका कोलैप्स कर गया। आप ये बताएं कि कितने वाटर यूजीआर इन 10 सालों के अंदर बने हो, तो आप जिस डिपार्टमेंट में हाथ डालोगे वहीं पे सत्यानाश किया है। और मैं ये समझता हूं कि अब समय आ गया है कि दिल्ली के लोगों को इस सरकार को माफ नहीं करना चाहिए।